नियूज नेशन पर आपका स्वागत है आपके साथ मेहूर आकेश पांडे दो पहर के दो बच्चों के हैं शुरुबाद बड़ी कबर के साथ और बड़ी कबर रहत वाली कबर है अफगानिस्तान से काबूल से जहां पर अगवा सभी भारतिये रिया कर दिये गए हैं अफग इस वक्ति की बड़ी कबर और राहत देने वाली खबर जोंकि इनके वेरवार्ट को लेकर चिंता थी इनकी सही सलामती को लेकर इनकी चिंता थी भारत में और लगातार चिंताएं प्रबल होने लगी थी और इसी बीच ये खबर आई है कि तालिबान की ओर से सभी लोगों क रहा कर दिये गए हैं ये भी जानका रही है कि सभी लोगों को एक गैरिज में रखा गया था ये इस वक्ति की बड़ी खबर है और वहाँ पर इनके दस्तावेजों की जाच हो रही थी सभी भारतियों को एरपोर्ट भेजा गया है ये बड़ी खबर लेकिन ये तस्वीरे जो लगतार सामने आ रही है वो तस्वीरे तस्वीरे कर रही है काबूल में हलात कितने विगड़ चुके हैं सड़कों पर इसीती क्या है नेज़नेशन की टीम भी वहाँ पर पहुंची है और हमने अपने कैमरे के जरिए जो काबूल की सड़कों की तस्वीर दिखाई है वो तस्वीर देराने बाली है वो तस्वीर इस बात की तस्दीक कर रही है कि चारों और भै का महौल है इस बीच कुछ और तस्वीर आप देखिए पहरी तस्वीर काबल के सरकों की तस्वीर है और दूसरी तस्वीर जो एरपोर्ट पर इस्तिती क्या है किसे जंग मैदान जैसा तब्दील होता नजर आ रहा है जहाँ पर सर्फ सैनिकों की मौजूदगी आर्मी के वेकल्स और साथी वाड़ शेना के विमान और बाहर सैक्णों हजारों की तादाद में लोग और बाहर रेकर गुलिबारी की आवार कहा ये भी जा रहा है कि गुलिबारी इसलिए भी की जा रही है ताकि लोगों की बड़ी संक्या वहाँ पर जमा हो गई थी एरपोर्ट के बाहर और चलिए आगे बढ़ते हैं खपरों में नैनिताल से लेंड्सलाइट की दिल दहला देने वाली तस्वीर सामने आई है हाईवे पर अचानक पहाड का एक बड़ा हिस्सा भरबरा कर गिर पड़ा सड़क पर गिरते मलवे को देखकर ड्राइवर ने फॉरण रिवर्स गिर दिया और बस को वहां से पीछे लेकर गया फिर जैसे ही बस रुकी सवारियों ने भाग कर अपनी जान बचाई यहाथसा भवाली से वीर भटी होते हुए हल्दवानी की ओर जाने वाला हाईवे है जहां पर यहाथसा हुआ है यानि एक तरीके से हल्दवानी और नेनिताल जो मार गये उस पर यहाथसा हुआ है लेंड स्लाइड की बज़े से रास्ता फिलहाल बंद करना पड़ा है यह तस्वीर आप देखिए किस तरीके से पहाड का एक खिसा तूटर भरबरा कर गिरा है लगतार होती बारिज से पहाडों पर लेंड स्लाइड की खटना है बढ़ गई है हजबानी नरीताल मार की यह तस्वीर है वीर भटी की और जाने वाला यह रास्ता और आप यह देखिए डाइवर की समझ बूज थी तूज बूज थी जिसकी बज़े से जैसे उसने हल चल देखी तुरंत रिवर्स गेर लेकर बस को पीछे लिया वरना आप सुची अगर इस मलबे की चपेट पे बस आती तो कितना बड़ा हाथ सा हो सकता था ताकि उनकी जान बचे समिर्शामार साथ समिर्शामार साथ सीधे उनका रुकर रुक करते हैं समिर्शा यह तस्वीर डराने वाली है ज़स तरके से लेंड्सलाइड हुआ पूरा रास्ता बंद करना पड़ा जी बिलकुल देखे जो तस्वीरे हैं वो काफी भयावे हैं और आप देख सकते हैं कि इस तरीके से जो मलवे के साथ सटक में पूरा समा गए थे जिसके बाद जो दोनों तरफ है वह याता यात रोग दिया गया था लेकिन वहां पे केहमुयों की बस खडी जो ड्राइवर था उसने सुच-बुच दिखाई और बस को है जो रिवर्स गयर में लिया और उसी दोरान जो बस में यातरी सवार थे वो भी डरे हुए थे और कुछ लोग आप देख सकते हैं कि गाड़ बस से उतार कर भाग कर अपनी जान बचा रहे हैं तो देखे फिलाल अभी जो यह याद है वहां रोका गया है जो ट्रैफिक है उसको भीमताल और ननीताल से बेजा जा रहा है जी ठीक है समीर हम से जुड़ने के लिए पुरी जानकार के लिए बहुत बहुत शुक्रिया यह तस्वीर ढराने वाली तस्वीर आप देखे किस तरीके से एक बड़ा हिस्सा प अबर दक्षूर कश्मीर में आतंके के खिलाफ सुरक्षा बलों का ओप्रेशन ओल आउट जा रही है त्राल में सेना ने एंकाउटर में तीन आतंकवादियों को ठेर कर दिया मारे गया आतंकी लंबे वक्त से घाटी में सक्री बताए जा रहे है यह अगर जंगल में भी ज आतंक के सपोलों को चहन्नों का रास्ता आतंकियों को चुन-चुन कर मारा संदेश साफ है अगर भारत की तरफ आख उठा कर देखोगे तो चहन्नों जाते तेर नहीं लगेगी और हुआ भी यही जमू कश्मीर के ट्राल में सुरक्षा बलो ने एंकाउंटर में तीन आतंकियों को मार गिराया है मारे गए तीनों आतंकी लंबे वक्स से घाटी में सक्रिये थे और गुजजर समुदाये को मांसीक और शाररीक दोर पर प्रताडित कर रहे थे मारे गया तंक्यों के पास से दो 147 राइफल, SLR और भारी मात्रा में कार्थूस बरामत गुजजर कम्यूट्री के लोग थे जो उसको पना दे रहे थे जिनके फैमिली को भी लोग एक्सपाइट करते थे फिनांसली, फिजिकली उनलोग कंप्लेंट भी करते थे बार बार उस ऩड़नेकी निर्स में से कोई जक्मी ने हुआ, ना तो में को या फोर्ष से कोई जक्मी हुआ है, यह या में तर्ट 내ett resigned की बेना ओप्रेशन था। और ये मैं ये कहना चाहूँगा टेरिस्ट से उनके फैमिली मेंबर से अगर आप ये समझते हो कि हम सिविलेन किलिंग करके इनुसेंट किलिंग करके फाहर पर कहीं जाके चिपके बैठ जाएंगे तो हमको कोई कुछ ने कराएगा ऐसा ने समझे हमारे फोर्स इतने प्रोफे बेड़ा उठाया राश्ट्रिय राइफल के जवानों ने ये वही बटालियन है जिसका नाम सुनते ही आतंकियों के होश फाक्ता हो जाते हैं ओपरेशन कड़ा था लेकिन इरादे मजबूर आतंकियों को कबरगाह तक पहुचाना एहम मकसद था तुर्गम पहाडियों में ओपरेशन शुरू हो गया गोलियों की तरटड़ाहट से खाटी गूंज उठी और आखिरकार चीज सुरक्षा बलों को मिली तीनों दहशतगरों को ठिकाने लगा दिया गया इनों टेर्रिस्ट जो हैं काफी टाइम से यहां पर उपरेट कर रहे थे वहां के लोकल गुजर कम्यूनिटी हमारे को जैसे मैंने आपको लास्ट टाइम लंबू के उपरेशन में भी बताया था इनके अगेस्ट तीन-चार बारी हमें ख़बर दे चुकी थी वो बता रहे कि ना ही बिल्ट अप एरिया में और वैली फ्लोर में इनके लिए कोई जगा नहीं है यह अगर जंगल में भी जाएंगे वहाँ पर भी हमारे पास इनकी ख़बर आती रहेगी और इनको न्यूटलाइज किया जाए घाटी में सुरक्षाबलों का ओपरेशन ओल आउट जारी है आतंक्यों की लिस्ट तैयार है और सुरक्षाबल चुन-चुन कर आतंक्यों को जहन्नुम का रास्ता दिखा रहे है इसके पहले शुक्रवार को भी सुरक्षाबलों ने हिजबूर के दो आतंक्यों को लंबी मार गिराया था फिलाल सेना, सी आर पीएफ और जम्मू कश्मीर पुलिस मिलकर जोईंट आपरेशन चला रही है और इलागे में सर्च अभियान अभी जारी है